हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चलनल फार्मेसिस सभी कैसे आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं हेम पुश्पा सिरप के बारे में किस तरह से काम करती है महिलाओं को इससे क्या-क्या फायदे हो सकते हैं इसको लेते समय उ इसे नैचरल हर्ब्स और प्लांट्स एक्स्टरक्ट से बनाया गया है यह ज़्यादे तर महिलाओं दारा यूस किया जाता है क्योंकि इसे खास तोर पर महिलाओं के लिए ही बनाया गया है इसके अलावा यह उन महिलाओं के लिए ज्यादा यूसफुल होता है जिनको पीर होनेस्रो達 होग जाते हैं हमारे जो डाजेशन है वह खराब होने लग जाता है सुष्टी महसुल सहות उलग घाती है तो इन सभी को बैलेंस करने के लिए तुर highly ऐसे कि जो हमारा हार्मोनल इम्बैलन्स मेरी नहीं आती है और पेंडी बहुत जादा होता है तो इस टाइम से पिरिट्स लाने में उनको रेगुलर करने में बहुत हैल्प करती है इसके अलावा जिनको बहुत जादा हैवी पिरिट्स होते हैं उनके लिए भी काफी फायदे मंद है उनकी पिरिट्स को लाइट करती है और जो पेन होता है उसको भी aráने में भी बहुत हेल्प करता है जीन महलाओं को मोनोपोज हो जाता उनके बौड़ी में काफी सारे क्थिक्ट शहू को जाती है जैसे को कमजोरी महसुस होती है बौड़ी बहुत वीक फील करती है पसीना बहुत ज़्यादा आता है जी मचलाता है इन सभी परिशानियों से चुटकारा पाने के लिए हम हम पुषपा का यूज कर सकते हैं इसके अलावा जिन लोगों को पेट से रिलेटेड को भी प्रॉब्लम होती है जैसे कि पेट में बहुत ज़् परद रहता है एठन महसुस होती है जी मचलाता है ज्यादातर उल्टी आने का मन होता है उस केस में भी इन सभी समस्याओं से चुटकारा पाने के लिए हम हम पुषपा का यूज कर सकते हैं जिन लोगों के अंदर खुन की कमी हो गई है या जिनके अंदर बहुत ज़्याद को बहुत सारे फायदे होते हैं अब अगर इसके इंग्डेडेंस के बात करें तो इसके अंदर काफी सारे नैचुल प्रोड़क्स शामिल होते हैं जिनसे हमें इन सभी परिशानियों से चुटकारा मिलता है जैसे कि धातकी पुषप मुसली शतावर बाक शंक पुषपी का चैसे हमें रहता है अब बात करते हैं कि इसको यूज कैसे करना है वो इसको दिन में दो बार ले सकती है खाना खाने के बाद सुबह साथामील पिसको यक्छ लेना है और अगर को ईसको टूरण्त महसूस होती है तो आपको इसको तुरंत लेना बंद कर देना है। और अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। अब बात आती है कि इसको कब तक यूज परना है। तो आप इसको maximum 2 months तक use करके देख सकते हैं। अगर टू टू मन्थ यूज करने के बाद आपको इसका कोई भी बेनिफिट देखने को नहीं मिलता है तो आप इसको तभी के तभी लेना बंद कर दे और अपने डॉक्टर की सलहा जरूर ले इसको यूज करते समय आपको कुछ बातों का भी जरूर ध्यान रखना है जैसे कि इसको जो दोक्टर के द्वार आपको जो भी डॉस बताई जाती है उस डॉस से जादा इसको नहीं लेना है अगर आप ऑवर डोस लेते हैं तो उससे काफी सारे नुकसान आपको देखने को मिल सकते हैं दूसरा जिनको आवरवेट है जिनका वेट पहने से ही बहूत जादा है वो अपने डॉक्टर के सलहा के बाद ही इसको ले इसको खाली पेड बिलकुल नहीं लेना है कुछ नबुच घाना खाने के बाद ही इसको आपको यूज़ करना है। दूसरा जो pregnant lady है या ब्रेस्ट फीडिंग कराती है उनको अपने डॉक्टर से संपर करने के बाद ही इसको लेना है डॉक्टर आपको जितना इसको प्रिसक्राइब करते हैं उतने ही quantity में आपको इसको लेना है जो alcohol लेती है उनको भी इसको alcohol के साथ बिल्कुल भी यूज नही हें पुष्पा लेने से पहले अगर आप कोई भी दूसरा सप्लिमेंट जैसे के मल्टी विटामेंस या मिन्वर्ल्स या फिर कोई भी दूसरी जो मैडिसिन्स है वो आप ले रहे हैं तो उस केस में भी आप अपने डॉक्टर से सलहा करने के बाद ही इसको यूज करें तो आपको इससे रिलेटिड को भी कोशन है कोहरी है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं मैं उसको रिप्लाइ करने की पुरी कोशिश करूंगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसी ही क्योंकि और नहीं थैसे रिलेटिक्यों कर फिर्फक्य।